हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Portfolio क्या होता है, म्यूचुअल फंड, एस I P या फिर शेयर मार्केट, या एस I P में इन्वेस्ट करते हैं या फिर ऐसे स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं। कहीं पे भी हम निवेश करते हैं तो एक Portfolio होता है, उसका मतलब क्या होता है। बहुत मेरे पास कमेंट्स आए थे कि सर मैंने ऐसे पाँच हज़ार का मैं एक एस I P लेके रखा है, बट वहाँ पे जो मुझे ग्रोथ मिलना चाहिए वो प्रॉपर ग्रोथ नहीं मिल पाता है। तो चलिए हम उसके बारे में बात करते हैं कि प्रॉपर ग्रोथ सिर्फ एक फंड में निवेश करने से क्यों नहीं मिल पाता है और Portfolio क्यों हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। हम बात करते हैं, अगर हम म्यूचुअल फंड लेते हैं उसमें अगर एस I P में हम अगर निवेश कर देते हैं पाँच हज़ार रुपया पर मंथ, या फिर ऐसे लमसम में निवेश करते हैं दो दो लाख, चार लाख, पाँच लाख रुपया किसी एक फंड में निवेश कर देते हैं। सपोज that आप बैंकिंग सेक्टर में निवेश किया है, अगर बैंकिंग सेक्टर का अगर शेयर मार्केट है कुछ पार्टिकुलर समय समय के लिए अगर डाउन चला जाता है तो आपको हो सकता है कि नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए अगर आप जब भी ऐसे शेयर मार्केट में निवेश करें या जब भी आप म्यूचुअल फंड में निवेश करें तो आप Portfolio बनाएं। Portfolio का मतलब ये होता है, जैसे आप पाँच हज़ार रुपया किसी भी एस I P में निवेश करते हैं, सपोज that axis bank में आप पाँच हज़ार रुपया निवेश करते हैं एक साथ पर मंथ, आप वहाँ पे करें क्या एक एक हज़ार रुपया का पांच कंपनी में निवेश करें। एक एस बी I में निवेश करें, आई सी आई सी आई में, एच डी एफ सी में, एक्सिस में और बाकी और जिसमें आपका मन है उसमें निवेश करें, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या, ये पांच कंपनियां, पांच बैंकिंग सेक्टर में आप निवेश कर रहे हैं तो आपका Portfolio एक तैयार हो गया। अगर सपोज that अगर किसी भी बैंकिंग में किसी भी बैंक को पाँच परसेंट, दस परसेंट या दो परसेंट, एक परसेंट अगर नुकसान होता है सालाना, तो आपका जो दूसरा बैंक है वो आपको बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट का ग्रोथ देके आपका जो भी नुकसान है उसको मैनेज कर लेगा। अदरवाइज पाँच हज़ार रुपया कहीं आप एक बैंक में निवेश कर रहे हैं, अगर वो पाँच परसेंट लॉस में चला गया किसी कारणवश, तो आपको दस परसेंट या पाँच परसेंट जो भी लॉस में गया उसका नुकसान का सामना आपको करना पड़ेगा। Portfolio इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि आप छोटे छोटे फंड खरीद रहे हैं, वहाँ पे छोटे छोटे फंड को बाय कर रहे हैं, चाहे वो शेयर मार्केट में हो या फिर ऐसे म्यूचुअल फंड में हो। अगर म्यूचुअल फंड में अगर आप निवेश करते हैं तो पाँच सात दस कंपनियां का एक पाँच सौ रुपया, हज़ार रुपया का फंड ले। इससे आपको दो फायदे होंगे दोस्तों। एक तो आपका ऐसे रिस्क मैनेजमेंट होगा, ठीक है। दूसरा, अगर आप कभी भी आपको जरूरत पड़े इमरजेंसी के समय में कि पैसे निकालना है तो आप किसी एक फंड या दो फंड से निकाल सकते हैं। आपका सारा बाकी का सारा तीन चार जो भी फंड रहेंगे वो सारा फंड आपका सेफ रहेंगे। इसलिए आप पाँच हज़ार रुपया अगर निवेश करते हैं आप तो पांच फंड में निवेश करें। अगर शेयर मार्केट में अगर आप निवेश करते हैं तो वहां पे भी Portfolio बनाएं। जरूरी नहीं है कि पांच लाख दस लाख रुपया जितना आपके पास है वो किसी किसी एक कंपनी के ही शेयर्स में लगा दे, ऐसा करना बिल्कुल गलत है। आप वहां पे तीन चार पांच कंपनियां में लगा सकते हैं, स्मॉल कैप में लगा सकते हैं, मिड कैप में लगा सकते हैं और बड़े लार्ज कैप जो शेयर्स हैं उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। इससे फायदा ये होगा कि लार्ज कैप वाले का रिस्क बहुत कम होता है, वहाँ पे थोड़ा सा कम ग्रोथ मिलेगा, बट आपका जितना भी ऐसे आप इन्वेस्ट करते हैं सारा का सारा ऐसे मनी आपका ऐसे सेफ रहेगा हंड्रेड परसेंट। वहाँ पे लॉस होने का chances zero point zero one percent है। अगर आप इन्वेस्ट करते हैं मिड कैप में तो वहाँ पे भी कम चांस है, और आप इन्वेस्ट करते हैं स्मॉल कंपनीज में, वहाँ पे हाई रिस्क है, तो आपका चांस ये भी है कि आप वहाँ पे ऐसे सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, तीन सौ परसेंट तक का ऐसे प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। इसीलिए स्मॉल कैप कंपनियां जो है उसमें इन्वेस्ट करना हम मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको वहाँ पे मिलेंगे चालीस परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट और डेढ़ डेढ़ सौ परसेंट तक का ऐसे ग्रोथ मिलेंगे वहाँ पे। दोस्तों पहली बात तो ये कि अगर हम म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं, एस I P में निवेश करते हैं, Investment कहीं भी करते हैं या फिर इंश्योरेंस लेते हैं, सारा पैसा जाता कहाँ है? हमें ऐसे बोलता है कि आपको ऐसे पचास लाख रुपया मिलेंगे अगर आप ऐसे सिर्फ पाँच हज़ार रुपया महीना जमा करते हो तो पचास हज़ार रुपया कैसे मिलेंगे दोस्तों? कैलकुलेट किया है कभी आपने? दस दस लाख रुपया आपका ऐसे वहाँ पे ऐसे Investment होता है, फिर पचास लाख रुपया, दो करोड़ रुपया कैसे मिलेंगे? तो मेन रीज़न उसका ये है कि जो भी इंश्योरेंस कंपनी है या फिर जो भी म्यूचुअल फंड की कंपनियां हैं, वो सारी कंपनियां जो अपने पैसे को इन्वेस्ट करती है वो share market में इन्वेस्ट करती है। फिर वहां से होने वाले ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट जो वहां पर प्रॉफिट होता है वो हमें अपना कमीशन काट के वो कंपनियां हमें ऐसे देती है म्यूचुअल फंड से। इसीलिए वहां पे ज़्यादा ग्रोथ होता है म्यूचुअल फंड में। नहीं तो म्यूचुअल फंड वाली कंपनी, आप इन्वेस्टर हो तो आप मुझे बताओ कि आपका पैसा कहाँ इन्वेस्ट होगा कि, कि रिटर्न आपको ऐसे मिलेगा चालीस परसेंट, पचास परसेंट, साठ परसेंट सालाना रिटर्न मिलेगा। दोस्तों जो ग्रोइंग कंपनी होती है उसमें अगर हम निवेश करते हैं, Investment करते हैं अपना, तो वहाँ पे रिटर्न ज़्यादा मिलता है। बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं, बड़ी बड़ी जो इंश्योरेंस की कंपनी है, म्यूचुअल फंड की कंपनी है, स्मॉल कैप, लार्ज कैप में निवेश करती है हमारे पैसे को। वहाँ पे अपना ग्रोथ ऐसे डिसाइड कर रखा है। स्मॉल कैप में निवेश करेंगे तो हमें फोर्टी परसेंट का निवेश रिटर्न मिलेगा, और लार्ज कैप में करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट का मिलेगा, मिड कैप में करेंगे तो थर्टी परसेंट का मिलेगा। उसी के हिसाब से जो हमारा म्यूचुअल फंड में अगर हम पैसे को लगाते हैं तो म्यूचुअल फंड में हम जब पैसे को लगाते हैं तो हमारा फंड मैनेजर छोटी छोटी कंपनियां से लेके बड़ी बड़ी कंपनियां तक में इन्वेस्ट करती है, ताकि हमें जो भी हमने ग्रोथ ग्रोथ सोच रखा है उसके अकॉर्डिंग हमें रिटर्न मिले। और हमें जब इतना रिटर्न मिलेगा तो हम और अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहेंगे, उसी फील्ड में करना चाहेंगे, उसी सेक्टर में करेंगे और उसी म्यूचुअल फंड में निवेश करेंगे, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा।